जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए current affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक संख्या में बच्चे क्लास का लाभ उठा सकें। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप क्लास में सारे सवालों के आंसर अवश्य क्या करें। तो फटाफट से क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए क्योंकि आज का क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सारे सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा शांति पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया है? Option A Kailash Satyarthi, option B Malala Yousafzai, option C Dalai Lama, option D Barack Obama. तो आंसर करेंगे गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा शांति पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो आपका सही आंसर क्या होगा? दलाई लामा। याद रखेंगे गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा शांति पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया? तो दलाई लामा। याद रखेंगे दलाई लामा को गांधी माउंट गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ऑप्शन सी दलाई लामा। अब यहां से कुछ और इंपॉर्टेंट सवाल जो आपसे पूछा जा सकता है, जैसे आपको बताना है कर्नाटक रत्न पुरस्कार से किनको सम्मानित किया गया। इंपॉर्टेंट सवाल है, कर्नाटक रत्न से किनको सम्मानित किया गया? तो याद रखना है पुनीत राजकुमार। पुनीत राजकुमार को, पुनीत राजकुमार को, ठीक है, पुनीत राजकुमार को मरणोपरांत कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और कन्नड़ फिल्म अभिनेता थे पुनीत राजकुमार, तो पुनीत राजकुमार को कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया, याद रखेंगे। अगला सवाल इंपॉर्टेंट यहां से बनेगा, यूएई द्वारा किस एक्टर को हाल ही में गोल्डन वीजा दिया गया? यूएई द्वारा कमल हसन को, याद रखेंगे यूएई द्वारा कमल हसन को गोल्डन वीजा दिया गया, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखेंगे यूएई द्वारा कमल हसन को गोल्डन वीजा प्रदान किया गया, ठीक है। कमल हसन को यूएई के द्वारा गोल्डन वीजा दिया गया, इसको आप याद रखिएगा।
अगर आपसे पूछा जाए कि पद्म विभूषण 2022 कितने लोगों को मिला था, बताएंगे पद्म विभूषण 2022 कितने लोगों को मिला? पद्म विभूषण 2022 कितने लोगों को मिला? इंपॉर्टेंट सवाल है। तो पद्म विभूषण 2022 चार लोगों को मिला। याद रखना है, पद्म विभूषण 2022 कितने लोगों को मिला? चार लोगों को पद्म विभूषण 2022 मिला। किनको किनको? प्रभा अन्ने। प्रभा अन्ने को कला के क्षेत्र में पद्म विभूषण 2022 से सम्मानित किया गया। राधे श्याम खेमका को मरणोपरांत साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में योगदान देने के लिए पद्म विभूषण 2022 मिला। जनरल विपिन रावत जी को मरणोपरांत सिविल सेवा के क्षेत्र में पद्म विभूषण 2022 से सम्मानित किया गया। कल्याण सिंह को मरणोपरांत सार्वजनिक मामले के क्षेत्र में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। तो याद रखना है कि पद्म विभूषण 2022 चार लोगों को मिला, प्रभा अन्ने, राधेश्याम खेमका, जनरल विपिन रावत और कल्याण सिंह, चार लोगों को पद्म विभूषण 2022 से सम्मानित किया गया। याद रखेंगे, पूछ सकता है। और पद्म भूषण 2022 कितने लोगों को मिला? तो 17 लोगों को पद्म भूषण 2022 से सम्मानित किया गया। याद रखेंगे कि चार लोगों को पद्म विभूषण, 17 लोगों को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया और 2022 में 107 व्यक्तियों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया। ठीक है, पूछेगा कि पद्मश्री 2022 कितने लोगों को मिला? ठीक है, पद्मश्री 2022 107 लोगों को मिला है। ठीक है, 107 व्यक्तियों को, तो इसको भी याद रखना है कि 107 व्यक्तियों को पद्मश्री 2022 से सम्मानित किया गया। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। इस सवाल का आंसर याद रखेंगे, गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा शांति पुरस्कार से किनको सम्मानित किया गया? Option number C, Dalai Lama. Qatar विश्व कप 2022 के आधिकारिक शुभंकर का नाम क्या है? आपको बताना है कतर विश्व कप 2022 का आधिकारिक शुभंकर का नाम क्या है? Option A Zukmi, option B striker, option C Fuleco, option D live. तो कतर विश्व कप 2022 का आधिकारिक शुभंकर का नाम क्या है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लाइव। याद रखेंगे कतर, कतर में विश्व कप 2022 का आयोजन हो रहा है, फुटबॉल विश्व कप 2022 का आयोजन कतर में हो रहा है, तो इसका आधिकारिक शुभंकर का नाम क्या है? लाइव, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो कतर विश्व कप, कतर विश्व कप 2022 का आधिकारिक शुभंकर live, option number D. Bharat के तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म में Indian film personality of the year 2022 पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया? तो आंसर करेंगे, भारत के तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में Indian film personality of the year 2022 से किनको सम्मानित किया गया? Option A Chiranjeevi, option B Amitabh Bachchan, option C Kamal Haasan, option D Mohanlal. तो आपको बताना है कौन सा इंडियन फिल्म है, ठीक है, किसे Indian film personality of the year 2022 पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
तो आपका सही आंसर क्या होना चाहिए बताएं? ऑप्शन नंबर ए चिरंजीवी। याद रखेंगे कि Indian film personality of the year 2022 पुरस्कार से सम्मानित किया गया चिरंजीवी को। ठीक है, Indian film personality of the year 2022 पुरस्कार से किनको सम्मानित किया गया? चिरंजीवी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा। किस फोरम ने गरीब देशों का समर्थन करने के लिए नुकसान और क्षति कोष लॉन्च किया है? आंसर करेंगे, किस फोरम ने गरीब देशों का समर्थन करने के लिए नुकसान और क्षति कोष लॉन्च किया? Option A W E F annual summit, option B ASEAN annual summit, option C G twenty annual summit, option D COP twenty seven. तो सही आंसर क्या होगा? कोप 27। याद रखेंगे कि गरीब देशों का समर्थन करने के लिए नुकसान और क्षति कोष किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो गरीब देशों का समर्थन करने के लिए नुकसान और क्षति कोष कोप 27 के द्वारा लॉन्च किया गया। आंसर ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे। ईसीआई के दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? आंसर करेंगे ईसीआई के दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किनके द्वारा किया गया? Option A Arun Goyal, option B Sunil Arora, option C Rajiv Kumar, option D Sushil Chandra. तो सही आंसर क्या होगा? Option number C Rajiv Kumar. ठीक है, आंसर क्या होगा? राजीव कुमार। तो ईसीआई के दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन राजीव कुमार जी के द्वारा किया गया, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किसने अटलांटिक महासागर तल का पहला वैज्ञानिक, who among the following created the first scientific map of the Atlantic Ocean floor? आपको बताना है इनमें से किनके द्वारा अटलांटिक तल का पहला वैज्ञानिक मैप बनाया गया या मानचित्र बनाया गया। ठीक है, इनमें से किनके द्वारा अटलांटिक महासागर तल का पहला वैज्ञानिक मानचित्र बनाया गया? Option A Mary Tharp, option B Moira Dunbar, option C Alice Wilson, option D Florence Bascom. तो आंसर करेंगे इनमें से किनके द्वारा अटलांटिक महासागर तल का पहला वैज्ञानिक मानचित्र बनाया गया? तो आपका सही आंसर होगा Mary Tharp, option number A. ठीक है, मैरी थारप के द्वारा अटलांटिक महासागर तल का पहला वैज्ञानिक मानचित्र बनाया गया, याद रखिएगा।
Indian film personality of the year 2022 से किनको सम्मानित किया गया? ठीक है, तो आंसर करेंगे Indian film personality of the year से किनको सम्मानित किया गया? Option A Naseeruddin Shah, option B Sharmila Tagore, option C Chiranjeevi, option D Nagarjuna. तो आप जानते हैं चिरंजीवी को, तो याद रखना है कि Indian film personality of the year 2022 से सम्मानित किया गया चिरंजीवी को। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आप याद रख सकते हैं कि इसका आयोजन कहाँ किया गया था। ठीक है, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? तो याद रखना अबू धाबी में आयोजित किया गया था। आयोजन कहाँ हुआ था? अबू धाबी में। आयोजन कहाँ हुआ था? तो अबू धाबी, अबू धाबी में आयोजन किया गया था। ठीक है, तो पहला सवाल याद रखना है कि IIFA awards 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? अबू धाबी में। अगला पूछ सकता है कि इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किनको दिया गया था? आपको बताना है कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किनको मिला, सर्वश्रेष्ठ एक्टर का पुरस्कार किनको मिला। फटाफट आंसर करेंगे। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसको मिला? विक्की कौशल को। याद रखेंगे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किनको मिला? विक्की कौशल को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसको मिला? विक्की कौशल को। याद रखना है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसको मिला? विक्की कौशल को। अगर पूछे सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसको मिला? कृति सेनन को, याद रखेंगे। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसको मिला? IFFI 2022 में। ठीक है, पूछेगा कि सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसको मिला, तो याद रखना है विष्णु विष्णुवर्धन को शेरशाह के लिए। ठीक है, तो यहां आंसर क्या हो जाएगा? IFFI 2022 में Indian film personality of the year 2022 से किनको सम्मानित किया गया? चिरंजीवी, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, किस देश की संसद ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौता पारित किया है? आंसर करेंगे किस देश की संसद ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौता पारित किया? Option A Australia, option B New Zealand, option C United Kingdom, option D Denmark. तो आंसर करेंगे भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौता किसने पारित किया है, किस देश की संसद ने? तो ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया की संसद ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौता पारित किया। आंसर ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया की संसद ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौता पारित किया, याद रखिएगा।
कतर में उद्घाटन फीफा विश्व कप 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? ठीक है, तो कतर में उद्घाटन फीफा विश्व कप 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व किनके द्वारा किया गया? Option A Narendra Modi, option B Rajnath Singh, option C Amit Shah, option D Jagdeep Dhankhar. तो आंसर करें, कतर में उद्घाटन फीफा विश्व कप 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? जगदीप धनखड़। याद रखेंगे, कतर में उद्घाटन फीफा विश्व कप 2022 का 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? जगदीप धनखड़ ने। ठीक है, तो कतर उद्घाटन फीफा विश्व कप 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व जगदीप धनखड़ जी के द्वारा किया गया। निम्नलिखित में से किस पुस्तक ने साहित्य के लिए 2022 जेसीबी पुरस्कार जीता है? तो आपको बताना है साहित्य के लिए 2022 का जेसीबी पुरस्कार किसको मिला। इंपॉर्टेंट सवाल है। तो आंसर करेंगे किस पुस्तक ने साहित्य के लिए 2022 जेसीबी पुरस्कार जीता? Option A Valli, option B the paradise of food, option C song of the soil, option D thumb of sand. तो आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B the paradise of food. याद रखना है कि द पैराडाइज ऑफ फूड पुस्तक के लिए 2022 का जेसीबी साहित्य पुरस्कार दिया गया। तो याद रखेंगे कि पूछेगा कि जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022 किस पुस्तक को मिला है, तो the paradise of food. Answer हो जाएगा आपका option number B the paradise of food. अगर पूछ दे कि 2021 में जेसीबी साहित्य पुरस्कार किस पुस्तक को मिला था, तो याद रखिएगा दिल्ली ए सोलेलिकी। ठीक है, 2021 में जेसीबी साहित्य पुरस्कार किस पुस्तक के लिए दिया गया था, तो दिल्ली ए सोलेलिकी के लिए 2021 साहित्य पुरस्कार मिला था जेसीबी का। लेकिन 2022 में साहित्य के लिए जेसीबी पुरस्कार किस पुस्तक ने जीता है? The paradise of food, option number B. The world a family history पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर करेंगे the world a family history पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Chetan Bhagat, option B Simon Sebag, option C Grigory Potemkin, option D Amish Tripathi. The world a family history पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है। तो आपका सही आंसर होगा साइमन सेबैग। ठीक है, the world a family history पुस्तक के लेखक कौन है? Simon Sebag, option number B याद रखिएगा। ठीक है, 2022 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ग्लोबल पार्टनरशिप का अध्यक्ष कौन सा देश है? 2022 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ग्लोबल पार्टनरशिप का अध्यक्ष देश का नाम क्या है? Option A Bangladesh, option B Sri Lanka, option C Bharat, option D UK. तो फटाफट आंसर करेंगे कि 2022 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ग्लोबल पार्टनरशिप का अध्यक्ष देश कौन है? भारत। याद रखेंगे 2022 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ग्लोबल पार्टनरशिप का अध्यक्ष देश भारत, ऑप्शन सी। 2023 एससीओ शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? आपको बताना है संघाई शिखर संघाई सहयोग शिखर सम्मेलन 2023 का, 2023 का पूछा है। 2023 एससीओ शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? Option A for a secure SCO, option B role of Ayurveda, option C food security, option D multi alignment. तो आपको बताना है 2023 एससीओ शिखर सम्मेलन का विषय क्या था, मतलब क्या है। तो आंसर क्या होगा? 2023 एससीओ शिखर सम्मेलन का विषय फॉर ए सिक्योर एससीओ यानी संघाई सहयोग संगठन या संघाई शिखर सम्मेलन, ठीक है। तो याद रखना है 2023 एससीओ शिखर सम्मेलन का विषय for a secure SCO, option number A. किस राज्य ने स्वतंत्रता सेनानी की पेंशन को दोगुना करने का निर्णय लिया है? आंसर करेंगे किस राज्य ने स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन को दोगुना करने का निर्णय लिया है? Option A Tamil Nadu, option B Maharashtra, option C Telangana, option D Andhra Pradesh. तो आंसर करेंगे क्या होगा आंसर? किस राज्य ने स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन को दोगुना करने का निर्णय लिया है? तो याद रखेंगे महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य सरकार ने स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन को दोगुना करने का निर्णय लिया है। तो महाराष्ट्र राज्य ने स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन को दोगुना करने का निर्णय लिया है, याद रखेंगे। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दें, बहुत कम बच्चे क्लास में लाइव आ रहे हैं, तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे क्लास को आप लोग सपोर्ट करें। भारतीय सेना द्वारा एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास शत्रुनाश किस राज्य में आयोजित किया गया? आंसर करेंगे भारतीय सेना द्वारा एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास शत्रुनाश, एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास शत्रुनाश का आयोजन किस राज्य में किया गया? Option A Orissa, option B Rajasthan, option C Uttarakhand, option D Madhya Pradesh. तो फटाफट आंसर करेंगे भारतीय सेना द्वारा एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास शत्रुनाश का आयोजन किस शहर में किया गया? तो याद रखेंगे राजस्थान, ठीक है। तो राजस्थान में एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास शत्रुनाश का आयोजन किया गया। तो याद रखेंगे भारतीय सेना द्वारा एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास शत्रुनाश का आयोजन राजस्थान में किया गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखेंगे।
आदिवासी बच्चों को प्रशिक्षित करने के लिए जनजातीय कार्य मंत्रालय किस खेल के लिए अकादमियों की स्थापना करेगा? आंसर करेंगे, आदिवासी बच्चों को प्रशिक्षित करने के लिए जनजातीय कार्य मंत्रालय किस खेल के लिए अकादमियों की स्थापना करेगा? Option A baseball, option B football, option C cricket, option D archery. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको आंसर करना है। आदिवासी बच्चों को प्रशिक्षित करने के लिए जनजातीय कार्य मंत्रालय किस खेल के लिए अकादमी की स्थापना करेगा? तो आंसर हो जाएगा आर्चरी, तीरंदाजी। तो आंसर याद रखना आर्चरी, ठीक है। आदिवासी बच्चों को प्रशिक्षित करने के लिए जनजातीय कार्य मंत्रालय आर्चरी खेल अकादमी की स्थापना करेगा, ऑप्शन नंबर डी। वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी रिपोर्ट 2022 के अनुसार कौन सा देश नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में सबसे ऊपर है? आंसर करेंगे, वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी रिपोर्ट 2022 के अनुसार कौन सा देश नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में सबसे ऊपर है? Option A Sweden, option B USA, option C India, option D Singapore. तो आपका सही आंसर क्या होगा? यूएसए, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी रिपोर्ट 2022 के अनुसार नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में सबसे ऊपर कौन सा देश है? तो नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में सबसे ऊपर है अमेरिका। याद रखेंगे, वैश्विक सूचना रिपोर्ट वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी रिपोर्ट 2022 के अनुसार नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में सबसे ऊपर है यूएसए, ऑप्शन नंबर बी। विश्व कप 2022 में उपयोग किए जाने वाले फुटबॉल का नाम क्या है? आपको बताना है विश्व कप 2022 में उपयोग किए जाने वाले फुटबॉल का नाम क्या है? Option A Jabulani, option B Telstar Mechta, option C Al Rihla, option D Brazuca. तो विश्व कप 2022 में उपयोग किए जाने वाले फुटबॉल का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट सवाल है। कतर में विश्व कप 2022 का आयोजन किया जा रहा है, तो विश्व कप 2022 में उपयोग किए जाने वाले फुटबॉल का नाम क्या है, ये आपको बताना है। तो सही आंसर होगा अल रिहला। याद रखेंगे, कतर कतर विश्व कप 2022 में उपयोग किए जाने वाले फुटबॉल का नाम क्या है? अल रिहला। इंपॉर्टेंट सवाल है, विश्व कप 2022 में उपयोग किए जाने वाले फुटबॉल का नाम अल रिहला। तो अल रिहला क्या है? तो विश्व कप 2022 में उपयोग किए जाने वाले फुटबॉल का नाम अल रिहला, याद रखेंगे। आंसर ऑप्शन नंबर सी। संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में शुरू हुई एफ वन अबू धाबी दौड़ किसने जीती? आपको बताना है संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में एफ वन अबू धाबी दौड़ किसके द्वारा जीता गया?
Option A Max Verstappen, option B Charles Leclerc, option C Sergio Perez, option D Sebastian Vettel. तो आपको बताना है कि संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में शुरू हुई एफ वन अबू धाबी दौड़ किस व्यक्ति के द्वारा या किस खिलाड़ी के द्वारा जीता गया। इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे। तो आपका सही आंसर क्या होगा? Option number A Max Verstappen. याद रखेंगे संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में शुरू हुई F one Abu Dhabi race किसने जीता? तो याद रखेंगे एफ वन अबू धाबी दौड़ मैक्स वर्स्टेपन के द्वारा जीता गया। एफ वन अबू धाबी दौड़ मैक्स वर्स्टेपन के द्वारा जो जीता गया, ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे। कजाकिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में किन्हें चुना गया? आंसर करेंगे कजाकिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में किन्हें चुना गया? Option A Serik Sultangali, option B Perusev, option C Nursultan Nazarbayev, option D Kassym Jomart Tokayev. तो कजाकिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में किन्हें चुना गया है आपको बताना है। तो याद रखिएगा कजाकिस्तान के राष्ट्रपति कौन बने हैं, इंपॉर्टेंट सवाल है। कजाकिस्तान के राष्ट्रपति बने हैं कासिम जोमार्ट टोकायव। ठीक है, कासिम कासिम जोमार्ट टोकायव कजाकिस्तान के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है कासिम जोमार्ट टोकायव को। आंसर ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। भारत लिंकलाइड का सबसे तेजी से बढ़ने वाला बाजार बन गया है, लिंकलाइड किसके स्वामित्व में है? आंसर करेंगे भारत लिंकलाइड का सबसे तेजी से बढ़ने वाला बाजार बन गया है। ठीक है, लिंक लिंक्ड इन किसके स्वामित्व में है? Option A Amazon, option B Microsoft, option C Accenture, option D Google. तो फटाफट इस सवाल का आंसर करेंगे। तो आपका आंसर क्या होगा? माइक्रोसॉफ्ट। याद रखेंगे भारत लिंक्ड इन का सबसे तेजी से बढ़ने वाला व्यापार बाजार बन गया है और लिंक्ड इन माइक्रोसॉफ्ट के अंतर, अंतर्गत आता है, माइक्रोसॉफ्ट के स्वामित्व में है। तो भारत लिंक्ड इन का सबसे तेजी से बढ़ने वाला बाजार बन गया है। लिंक्ड इन पर किसका स्वामित्व है? माइक्रोसॉफ्ट का स्वामित्व है। Answer option B. Thailand में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में परिवार नियोजन के नेतृत्व के लिए एक्सेल अवार्ड 2022 किसे दिया गया? तो आपको बताना है थाईलैंड में आयोजित किया गया एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जिसमें परिवार नियोजन में नेतृत्व के लिए एक्सेल अवार्ड 2022 किस देश को दिया गया? Option A Bharat, option B Nepal, option C Australia, option D Bangladesh.
तो यहाँ आपका सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो थाईलैंड में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में परिवार नियोजन के नेतृत्व के लिए एक्सेल अवार्ड 2022 से सम्मानित हुआ भारत। आंसर याद रखेंगे कि भारत को परिवार नियोजन के क्षेत्र में नेतृत्व करने हेतु एक्सेल अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। Answer option number A. कौन सा राज्य फरवरी 2023 में पहली formula E R prix race की मेजबानी करेगा? तो आपको बताना है फरवरी 2023 में पहली formula E R prix race की मेजबान देश का नाम, मतलब मेजबान शहर का नाम क्या है? Option A Nashik, option B Raipur, option C Mizoram, option D Hyderabad. तो 2023 में पहली formula E R prix race की मेजबान का नाम क्या है आपको बताना है। तो याद रखना है हैदराबाद। ठीक है, हैदराबाद आपका सही आंसर होगा। तो पहला पहला formula E R prix race का मेजबान कौन है? हैदराबाद। याद रखेंगे कि 2023 में पहला formula E R prix race की मेजबान Hyderabad, option number D. Kameng hydro power station का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? आपको बताना है Kameng hydro power station, Kameng hydro power station का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? यानी कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन किस राज्य में है? Option A Assam, option B Manipur, option C Arunachal Pradesh, option D Meghalaya. तो कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया आपको बताना है। तो आपका सही आंसर क्या होगा बताएं आप आंसर। तो याद रखना है कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो Arunachal Pradesh, option number C. ठीक है, तो कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उद्घाटन अरुणाचल प्रदेश में किया गया। याद रखेंगे कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उद्घाटन अरुणाचल प्रदेश में किया गया, option number C Arunachal Pradesh. ISRO Sriharikota space port से P S L V fifty four कब लॉन्च करने जा रहा है? आपको बताना ISRO Sriharikota space ISRO Sriharikota space port से P S L V fifty four कब लॉन्च करने जा रहा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी 26 नवंबर, ऑप्शन नंबर सी 26 नवंबर याद रखिएगा। किस राज्य ने उत्तर पूर्व ओलंपिक खेलों में शीर्ष स्थान प्राप्त किया? यह सवाल इंपॉर्टेंट है। किस राज्य ने किस राज्य ने उत्तर पूर्व ओलंपिक खेलों में शीर्ष स्थान प्राप्त किया? Option A Meghalaya, option B Manipur, option C Assam, option D Tripura. तो किस राज्य ने उत्तर पूर्व ओलंपिक खेलों में शीर्ष स्थान प्राप्त किया आपको बताना है। इंपॉर्टेंट सवाल है, फटाफट आंसर करेंगे। तो आपका सही आंसर क्या होगा? मणिपुर, ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखेंगे उत्तर पूर्व ओलंपिक खेलों में शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? मणिपुर। उत्तर पूर्व ओलंपिक खेलों में शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला राज्य मणिपुर, ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे।
भारत ने किस देश से ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई की अध्यक्षता संभाली है? India has taken over the chair of global partnership on AI from which country? Option A Italy, option B France, option C Japan, option D Canada. तो इसका आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो याद रखना है ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई की अध्यक्षता भारत ने संभाली है। तो भारत ने किस देश से ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई की अध्यक्षता संभाली है ये आपको बताना है। तो याद रखना है फ्रांस। ठीक है, भारत ने फ्रांस से ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन एआई की अध्यक्षता संभाली है, ऑप्शन नंबर बी। प्रतिष्ठित डीएसएससी के लिए कितनी महिला अधिकारियों का चयन किया गया है? तो आपको आंसर करना है कि प्रतिष्ठित डीएसएससी के लिए कितनी महिला अधिकारियों का चयन किया गया है। ऑप्शन ए छह, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी तीन। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए छह। ठीक है, प्रतिष्ठित डीएसएससी के लिए छह महिला अधिकारियों का चयन किया गया है। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को गार्ड ऑफ ऑनर कहां प्रदान किया गया? इंपॉर्टेंट है, सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को गार्ड ऑफ ऑनर से कहां सम्मानित किया गया? Option A Sydney, option B Dhaka, option C Paris, option D London. तो आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है कि सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को गार्ड ऑफ ऑनर कहां प्रदान किया गया? तो गार्ड ऑफ ऑनर इनको कहां मिला? पेरिस में, ऑप्शन नंबर सी। तो याद रखेंगे जनरल मनोज पांडे को गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया पेरिस में। ठीक है, पेरिस में जनरल मनोज पांडे को गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया, option C. Union Bank of India ने अपनी सौर योजना यूनियन सोलर के तहत किस कंपनी के साथ करार किया है? आपको बताना है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी सौर योजना यूनियन सोलर के तहत किस कंपनी के साथ करार किया है? Option A IBM, option B TCSL, option C Wipro, option D TPSSL. तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी सौर योजना यूनियन सोलर के तहत किस कंपनी के साथ करार किया है आपको बताना है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी सौर योजना यूनियन सोलर के तहत किस कंपनी के साथ करार किया है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा TPSSL, option number D. ठीक है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी सौर योजना यूनियन सोलर के तहत टीपीएसएस, टीपीएसएसएल कंपनी के साथ करार किया है, ऑप्शन नंबर डी।
भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन है? Option A Arun Goyal, option B Anurag Singh Thakur, option C Mayawati, option D Amit Shah. तो आंसर करेंगे भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो सही आंसर क्या होगा? अरुण गोयल। याद रखेंगे भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन है? सॉरी, भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन है? तो याद रखना है भारत के नए चुनाव आयुक्त हैं Arun Goyal, option number A. तो याद रखना है भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन है? भारत के नए चुनाव आयुक्त बने हैं Arun Goyal, option number A. याद रखिएगा भारत के नए चुनाव आयुक्त अरुण गोयल। ठीक है, अगला सवाल, किस ई कॉमर्स संयुक्त ने अपने delivery drone M K thirty drone के डिजाइन का अनावरण किया है? तो आंसर करेंगे किस ई कॉमर्स संयुक्त ने अपने delivery drone M K thirty drone के डिजाइन का अनावरण किया है? Option A Amazon, option B Flipkart, option C Jio Mart, option D Dunzo. तो आंसर करेंगे ई कॉमर्स संयुक्त ने अपनी delivery drone M K thirty drone के डिजाइन का अनावरण किया है। तो सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए अमेजन। याद रखेंगे अमेजन ने ई पूछा है किस संयुक्त, किस ई कॉमर्स संयुक्त ने अपने delivery drone M K thirty drone के डिजाइन का अनावरण किया? तो अमेजन। अमेजन ने delivery drone M K thirty drone के डिजाइन का अनावरण किया है। ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। 2022 एटीपी फाइनल एकल का खिताब किसने जीता? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको बताना है 2022 एटीपी फाइनल एकल का खिताब किसने जीता? तो फटाफट कमेंट करेंगे। Option A Novak जोकोविच, option B Casper Ruud, option C Rafael Nadal, option D Carlos Alcaraz. तो आपका सही आंसर क्या होगा? Option number A Novak जोकोविच। ठीक है, याद रखेंगे 2022 एटीपी फाइनल एकल का खिताब किसने जीता? 2022 एटीपी एकल फाइनल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता। 2022 एटीपी फाइनल एकल खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता, याद रखेंगे। इसके अलावा विंबलडन 2022 किसने जीता? तो विंबलडन 2022 भी नो, नो, नोवाक जोकोविच ने जीता है। ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। तो यहाँ से सवाल क्या क्या इंपॉर्टेंट बनेगा? 2022 एटीपी फाइनल एकल खिताब का विजेता नोवाक जोकोविच, याद रखिएगा। अब यहाँ से कुछ और इंपॉर्टेंट सवाल आपसे ग्रैंड स्लैम से पूछ सकता है कि यूएस ओपन 2022 किसने जीता? आपको बताना यूएस ओपन 2022 किसने जीता? यूएस ओपन 2022 किसने जीता?
तो बताएं यूएस ओपन 2022 पुरुष वर्ग में किसने जीता? तो कार्लोस अल्कराज। कहाँ के हैं कार्लोस अल्कराज? कार्लोस अल्कराज कहाँ के हैं, किस देश के हैं? मतलब कार्लोस अल्कराज स्पेन के हैं। तो आपको याद रखना है ये सवाल कि यूएस ओपन 2022 किसने जीता? तो याद रखना यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल वर्ग में किसने जीता? तो कार्लोस अल्कराज जो कि स्पेन के हैं, इसको आप याद रखिएगा। अगला पूछ सकता है यूएस ओपन 2022 महिला किसने जीता? यूएस ओपन 2022, ठीक है, यूएस ओपन 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता? महिला एकल विजेता का नाम आपको बताना है, ठीक है। यूएस ओपन 2022 महिला एकल विजेता का नाम क्या है? तो ये भी आप याद रखिएगा, ईगा ईगा सिवियातेक। ये कहाँ की है? पोलैंड की है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखना है, देश भी याद रखना है, पूछता है एग्जाम में। तो आपसे पूछेगा कि यूएस ओपन 2022, यूएस ओपन 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो ईगा सिविटेक ने जीता, यह पोलैंड की खिलाड़ी है, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है कि विंबलडन 2022 किसने जीता? विंबलडन 2022 किसने जीता? तो विंबलडन 2022 अगर पुरुष में पूछेगा तो याद रखना है जोकोविच ने जीता। पूछेगा विंबलडन 2022 किसने जीता? तो विंबलडन 2022 जोकोविच ने जीता है। और जोकोविच कहाँ के हैं? सर्बिया के हैं। आप जानते हैं जोकोविच किस देश के प्लेयर हैं? तो जोकोविच सर्बिया के प्लेयर हैं, याद रखना है, ठीक है। पूछेगा कि विंबलडन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो विंबलडन 2022 में पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता। नोवाक जोकोविच सर्बिया के प्लेयर हैं, याद रखेंगे। अगर पूछेगा महिला एकल किसने जीता, महिला एकल विजेता का नाम क्या है? विंबलडन 2022 में महिला एकल विजेता का नाम क्या है? तो बताइए। तो याद रखना एलेना रायबाकिना, एलेना रायबाकिना, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, एलिना रायबाकिना, ठीक है। तो एलिना रायबाकिना ने यूएस ओपन सॉरी विंबलडन 2022 में महिला एकल का विज, का विजेता कौन है? एलेना राय रायबाकिना। अगर पूछेगा यूएस ओपन महिला ओपन किसने जीता? तो यूएस ओपन में महिला एकल की विजेता है इगा स्विटेक पोलैंड की। और अगर पूछे विंबलडन 2022 में महिला एकल विजेता का नाम एलिना रायबाकिना जो कि कजाखस्तान की है, याद रखिएगा। अगला पूछ सकता है फ्रेंच ओपन 2022 किसने जीता? फ्रेंच ओपन 2022, ठीक है। फ्रेंच ओपन 2022 अगर पुरुष पूछेगा तो क्या आंसर होगा आपको बताना है, और महिला में किसने जीता है? तो पुरुष में याद रखना है फ्रेंच ओपन 2022 राफेल नडाल ने जीता है फ्रेंच ओपन 2022, ठीक है। पूछे अगर कि पुरुष में फ्रेंच ओपन 2022 किसने जीता, तो याद रखिएगा फ्रेंच ओपन 2022 पुरुष एकल विजेता है Rafael Nadal. Rafael Nadal Spain के प्लेयर है, याद रखिएगा। अगर पूछे फ्रेंच ओपन 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता, ईगा सिवटेक, ईगा सिवटेक पोलैंड की है ये, ईगा सिवटेक पोलैंड। तो याद रखना है फ्रेंच ओपन 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता, तो फ्रेंच ओपन 2022 महिला एकल का खिताब जीता है ईगा सिवटेक ने, पोलैंड की है। और अगर पूछेगा, समझ में आ गया, और अगर पूछेगा फ्रेंच ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता, तो राफेल नडाल, याद रखिएगा। अगला है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 किसने जीता, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 किसने जीता? ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 किसने जीता? पुरुष में पूछेगा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 किसने जीता, तो राफेल नडाल ने। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, राफेल नडाल ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब जीता। राफेल नडाल कहाँ के हैं? तो स्पेन के हैं, याद रखेंगे। महिला एकल पूछेगा किसने जीता, तो एस्ले बार्टी। ठीक है, एस्ले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर है, इन्होंने संन्यास ले लिया है, याद रखना एस्ले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर। तो ये भी जो है इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता है एग्जाम में। तो अगर पूछेगा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 महिला एकल का खिताब एस्ले बार्टी ने जीता, जो कि ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर है और इन्होंने संन्यास ले लिया है, ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है, अगर पूछे कि डेविस कप 2021 कौन सा देश जीता, डेविस कप टेनिस से जुड़ा हुआ है, तो ये भी सवाल पूछता है कि डेविस कप किस खेल से जुड़ा है, तो डेविस कप टेनिस से जुड़ा हुआ है, डेविस कप टेनिस से जुड़ा है, डेविस कप टेनिस से जुड़ा है। तो डेविस कप 2021 किस देश ने जीता, तो डेविस कप 2021 रूस ने जीता। याद रखेंगे डेविस कप 2021 किसने जीता, तो रूस ने डेविस कप 2021 जीता, क्रोएशिया को हराकर, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। तो 2022 एटीपी फाइनल एकल का खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच, और नोवाक जोकोविच सर्बिया के प्लेयर हैं, याद रखेंगे। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 रिपोर्ट में भारत का रैंक क्या है? आपको बताना है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 रिपोर्ट में भारत का रैंक क्या है? Option A 50, option B 61, option C 68, option D 40। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप बताएं। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 रिपोर्ट में भारत को कौन सा रैंक मिला है? 61। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 रिपोर्ट में भारत को 61वां रैंक मिला। आंसर ऑप्शन बी याद रखिएगा। केंद्रीय बजट 2023-24 के लिए उनके विचार और सुझाव लेने के लिए कौन उद्योग मंडलों, बुनियादी ढांचा क्षेत्र के प्रतिनिधित्व और पर्यावरण विशेषज्ञों के साथ आभासी बैठक करेगा? Option A Nirmala Sitharaman, option B Anurag Singh Thakur, option C Amit Shah, option D Arun Goyal. तो फटाफट आंसर करेंगे। केंद्रीय बजट 2023-24 के लिए उनके विचार और सुझाव लेने के लिए कौन उद्योग मंडलों, बुनियादी ढांचा क्षेत्र के प्रतिनिधित्व और पर्यावरण विशेषज्ञों के साथ आभासी बैठक करेंगे? तो सिंपल सा सवाल है, आंसर बताना है। आंसर होगा Nirmala Sitharaman, option number A. ठीक है, Nirmala Sitharaman option number A.
एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में, एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पैडलर कौन बनी? तो आंसर करेंगे एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पैडलर कौन बनी? Option A Ankita Das, option B Manika Batra, option C Sirisha Akula, option D Sutirtha Mukherjee. तो आंसर क्या होगा आपको बताना है, ठीक है। तो आपको बताना है कि एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय टेबल टेनिस की खिलाड़ी कौन बनी है? तो सही आंसर क्या होगा? Manika Batra, option number B. ठीक है, याद रखना है कि एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय टेबल टेनिस की खिलाड़ी कौन बनी है? पहली महिला या पहली भारतीय महिला टेबल टेनिस की खिलाड़ी कौन बनी है? मनिका बत्रा। तो मनिका बत्रा टेबल टेनिस की प्लेयर है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। मनिका बत्रा टेबल टेनिस की प्लेयर है और एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला टेबल टेनिस की प्लेयर कौन है? तो Manika Batra, option number B. निम्नलिखित में से कौन सा समूह एक विशेष हानि और क्षति कोष स्थापित करने के लिए सहमत हुआ है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा समूह एक विशेष हानि और क्षति कोष स्थापित करने के लिए सहमत हुआ है? Option A G twenty, option B COP twenty seven, option C BRICS, option D ASEAN. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कॉप 27। ठीक है, तो याद रखिएगा एक विशेष हानि और क्षति कोष के स्थापित करेगा कोप 27, एक विशेष हानि और क्षति कोष स्थापित करेगा COP 27, option number B. विश्व टेलीविजन दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? आंसर करेंगे विश्व टेलीविजन दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? ऑप्शन ए नवंबर 25, ऑप्शन बी नवंबर 21, ऑप्शन सी 20 नवंबर, ऑप्शन डी 30 नवंबर। तो विश्व टेलीविजन दिवस हर साल कितने तारीख को मनाया जाता है यह आपको बताना है। तो विश्व टेलीविजन दिवस 21 नवंबर को मनाया जाता है। याद रखेंगे विश्व टेलीविजन दिवस 21 नवंबर को मनाया जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विश्व टेलीविजन दिवस 21 नवंबर को मनाया जाता है। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल रिवीजन कर लेते हैं। पूछेगा विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट बताइएगा विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को। संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना दिवस भी मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। तो याद रखेंगे 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। पूछेगा कि विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? तो 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। याद रखेंगे कि 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस के रूप में मनाया जाता है। 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला पूछ सकता है विश्व शहर दिवस कब मनाया जाता है?
विश्व शहर दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना 31 अक्टूबर को विश्व शहर दिवस के रूप में मनाया गया। 31 अक्टूबर को विश्व शहर दिवस के रूप में मनाया जाता है। 31 अक्टूबर को विश्व शहर दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखेंगे। अगला अगर पूछ देगा कि विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखेंगे 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखेंगे। अगर पूछे अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है आपको बताना है। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना है 11 अक्टूबर। 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखेंगे। विश्व पर्यटन दिवस पूछता है एग्जाम में, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? याद रखेंगे 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाया जाता है। 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखेंगे 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर आपसे पूछे अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखेंगे 8 सितंबर। 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है। 8 सितंबर अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछता है, ठीक है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई, याद रखेंगे। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है 3 मई को, ठीक है। पूछे अगर विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है तो 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है, याद रखेंगे। तो इस सवाल का सही आंसर क्या हो जाएगा? विश्व टेलीविजन दिवस किस दिन को मनाया जाता है? तो विश्व टेलीविजन दिवस 21 नवंबर को मनाया जाता है, याद रखेंगे। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे क्लास को आप लोग सपोर्ट क्या करें। भारत के राष्ट्रपति द्वारा चुनाव आयोग में चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आपको बताना है। भारत के इंपॉर्टेंट सवाल है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा चुनाव आयोग में चुनाव आयुक्त के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया? Option A Ajay Pal Singh, option B Ganesh Shankar Mishra, option C Alok Awasthi, option D Arun Goyal.
ठीक है, यानी आपको बताना है कि राष्ट्रपति के द्वारा चुनाव आयुक्त के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया। राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है चुनाव आयुक्त, आप जानते हैं। तो चुनाव आयुक्त के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया ये आपको बताना है। तो आप जानते हैं अरुण गोयल, अभी नए चुनाव आयुक्त कौन है? अरुण गोयल। तो याद रखेंगे कि अरुण गोयल को राष्ट्रपति द्वारा चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया। ठीक है, तो आंसर क्या होगा? अरुण गोयल। अरुण गोयल को चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है, याद रखेंगे। विक्रम एस भारत का पहला निजी रॉकेट किसके द्वारा डिजाइन किया गया? आपको बताना है विक्रम एस भारत का पहला निजी रॉकेट किसके द्वारा डिजाइन किया गया था? Option A Skyroot Aerospace, option B Solar India, option C Pixxel, option D Agnikul. तो आंसर क्या होगा बताएंगे। विक्रम एस भारत का पहला निजी रॉकेट किस कंपनी के द्वारा डिजाइन किया गया? तो याद रखेंगे स्काईरूट एरोस्पेस। स्काईरूट एरोस्पेस द्वारा भारत का पहला निजी रॉकेट विक्रम एस लॉन्च किया गया। आपसे पूछेगा भारत का पहला निजी रॉकेट का नाम, तो विक्रम एस भारत का पहला निजी रॉकेट किस कंपनी द्वारा डिजाइन किया गया? स्काईरूट एरोस्पेस, याद रखिएगा। किस राज्य सरकार ने एक नया पोर्टल अमर सरकार लॉन्च किया है? तो आपको बताना है किस राज्य सरकार ने एक नया पोर्टल अमर सरकार लॉन्च किया। Option A Bihar, option B Assam, option C Tripura, option D West Bengal. तो आपको बताना है किस राज्य सरकार ने नया पोर्टल अमर सरकार लॉन्च किया है। तो आंसर अगर पता है तो आंसर करेंगे, अमर सरकार पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य सरकार ने नया पोर्टल अमर सरकार लॉन्च किया है। तो आपको याद रखना है कि अमर सरकार पोर्टल किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया? तो त्रिपुरा राज्य सरकार के द्वारा अमर पोर्टल लॉन्च किया गया। त्रिपुरा राज्य सरकार के द्वारा अमर पोर्टल लॉन्च किया गया, याद रखेंगे। संयुक्त राष्ट्र हर साल विश्व शौचालय दिवस मनाता है। विश्व शौचालय दिवस 2022 की थीम क्या है? आपको बताना है विश्व शौचालय दिवस 2022 का थीम क्या है। इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे। Option A making the invisible visible, option B sustainable sanitation and climate change, option C leaving no one behind, option D valuation of toilets. तो आपको बताना है कि विश्व शौचालय दिवस 2022 का थीम क्या है।
तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? विश्व शौचालय दिवस 2022 का थीम क्या है? Making the making the invisible visible. याद रखेंगे विश्व शौचालय दिवस 2022 की थीम क्या है? Making the invisible visible. आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विश्व शौचालय दिवस 2022 का थीम है मेकिंग द इनविजिबल विजिबल. अगर आपसे पूछे विश्व मधुमेह दिवस 2022 का थीम क्या है, तो याद रखना है विश्व मधुमेह दिवस 2022 का थीम है एजुकेशन टू प्रोटेक्ट टुमारो। विश्व मधुमेह दिवस 2022 का थीम है एजुकेशन टू प्रोटेक्ट टुमारो। अगर पूछेगा विश्व शहर दिवस 2022 का थीम क्या है, तो विश्व शहर दिवस 2022 का थीम है act local to go global. याद रखेंगे act local to go global विश्व शहर दिवस 2022 का थीम है। इसके अलावा अगर पूछे कि विश्व पोलियो दिवस 2022 का थीम क्या है, तो विश्व पोलियो दिवस 2022 का थीम है a healthier future for mothers and children. A healthier future for mothers and children विश्व पोलियो दिवस 2022 का थीम है, याद रखेंगे। अगर पूछेगा विश्व खाद्य दिवस 2022 का थीम क्या है, leave one leave no one behind. ये जो यहाँ लिखा है leave no leaving no one behind, याद रखना है कि लीव नो वन बिहाइंड विश्व खाद्य दिवस 2022 का थीम है, इंपॉर्टेंट है। पूछे अगर कि विश्व खाद्य दिवस 2022 का थीम क्या है, तो याद रखिएगा विश्व खाद्य दिवस 2022 का थीम है leave no one behind, important है, पूछ सकता है। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 2022 का थीम क्या है, तो याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 2022 का थीम है our time is now our rights our future. ठीक है, our time is now our rights our future अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस का थीम है our time is now our rights our future, important है। अगर पूछेगा अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 2022 का थीम क्या है, तो याद रखिएगा transforming literacy transforming literacy learning spaces आपका अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का थीम है, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। योग दिवस यानी अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का थीम पूछेगा तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 का थीम है योगा फॉर ह्यूमैनिटी। याद रखेंगे योगा फॉर ह्यूमैनिटी अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 का थीम है, तो थीम जरूर याद रखेंगे, पूछेगा एग्जाम में। तो विश्व शौचालय दिवस 2022 का थीम है making the invisible visible, option number A. Delhi में राष्ट्रीय संग्रहालय ने किस पर केंद्रित एक प्रदर्शनी खोलने के लिए डेनमार्क कोडिंग डेनमार्क कोल्डिंग संग्रहालय के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो आपको बताना है दिल्ली में राष्ट्रीय संग्रहालय ने किस पर केंद्रित एक प्रदर्शनी खोलने के लिए डेनमार्क कोडिंग संग्रहालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? Option A diamond stones, option B gold ornaments, option C silver treasure, option D stone articrafts. तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी सिल्वर ट्रेजर, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने गुणवत्ता नियंत्रण गुणवत्ता नियंत्रण परिषद पर सैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में स्वर्ण पुरस्कार प्राप्त किया? गुणवत्ता नियंत्रण परिषद पर सैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में स्वर्ण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो एनटीपीसी, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आंसर क्या होगा? एनटीपीसी। तो याद रखना है एनटीपीसी को गुणवत्ता नियंत्रण परिषद के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में स्वर्ण पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ऑप्शन नंबर ए।
निम्नलिखित में से किसे नेपाल में आगामी चुनावों के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया गया? इंपॉर्टेंट है, नेपाल में आगामी चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में किसे आमंत्रित किया गया है? Option A Ashwin Sanghi, option B Rajiv Kumar, option C Sumit Basu, option D Sushil Chandra. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा, आंसर होगा राजीव कुमार। ठीक है, तो नेपाल में आगामी चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में किसे आमंत्रित किया गया है? तो राजीव कुमार को नेपाल में आगामी चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में चुना गया है। आंसर हो जाएगा option number B Rajiv Kumar. किस संस्थान ने handbook of statistic statistics on Indian states 2021-22 जारी किया? तो आपको बताना है किस संस्थान के द्वारा handbook of statistics on Indian states 2021-22 launch किया है। तो आंसर करेंगे तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए आरबीआई। आरबीआई के द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा handbook of statistics on Indian states 2021-22 जारी किया गया है। तो याद रखेंगे आरबीआई ने handbook of statistics on Indian states 2021-22 जारी किया है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, याद रखेंगे। किस देश ने हवा सॉन्ग 17 या मॉन्स्टर मिसाइल लॉन्च किया? तो आपको बताना है किस देश के द्वारा हवा सॉन्ग 17 या मॉन्स्टर मिसाइल लॉन्च किया गया। Option A Israel, option B Uttar Korea, option C चीन, ऑप्शन डी जापान। तो सही आंसर होगा उत्तर कोरिया। इंपॉर्टेंट सवाल है। तो हवा सॉन्ग 17 या मॉन्स्टर मिसाइल किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया? तो उत्तर कोरिया के द्वारा हवा सॉन्ग 17 या मॉन्स्टर मिसाइल लॉन्च किया गया। तो उत्तर कोरिया के द्वारा हवा सॉन्ग 17 या मॉन्स्टर मिसाइल लॉन्च किया गया, याद रखेंगे। निम्नलिखित में से किस आईएनएस ने उत्तर पश्चिमी अरब सागर में संयुक्त नौसेना बल के नेतृत्व वाले ऑपरेशन सी सॉर्ड 2 में भाग लिया? तो आपको बताना ऑपरेशन सी सॉर्ड में किसके द्वारा भाग लिया गया, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए आईएनएस त्रिखंड, ठीक है। आईएनएस त्रिखंड ने ऑपरेशन सी सॉर्ड 2 में भाग लिया, इसको आप याद रखिएगा। तो आईएनएस ने उत्तरी पश्चिमी अरब सागर में संयुक्त नौसेना बल के नेतृत्व वाले ऑपरेशन सी सॉर्ड 2 में भाग लिया आईएनएस त्रिखंड ने। Answer option number A INS Trikand. समाचारों में देखा गया आर्टेमिसिनिन किस रोग के विरुद्ध औषधि का प्रमुख घटक है? तो आर्टेमिसिन से सवाल पूछा गया है कि आर्टेमिसिन किस रोग के विरुद्ध औषधि का प्रमुख घटक है? Option A diabetes, option B SARS, option C malaria, option D hypertension.
ठीक है, तो याद रखना है आर्टोमिसिनिन किस रोग के विरुद्ध औषधि का प्रमुख घटक है? तो मलेरिया हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो आर्टेमिसिन किस रोग के विरुद्ध औषधि का प्रमुख घटक है? मलेरिया, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है, आप जानते हैं। मलेरिया के लिए कुनेन दवा का उपयोग किया जाता है, प्रीमाक्विन दवा का उपयोग किया जाता है ना, कुनेन प्रीमाक्विन दवा का उपयोग मलेरिया के इलाज के लिए किया जाता है। और आर्टेमिसिन किस रोग के विरुद्ध औषधि का प्रमुख घटक है? तो याद रखना है मलेरिया। ठीक है, आंसर ऑप्शन नंबर सी। और मलेरिया जो है प्रोटोजोआ से होता है, याद रखिएगा, प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ से होता है malaria, answer option number C. Class को एक बार फटाफट आप लोग शेयर कर दीजिए, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे क्लास को सपोर्ट करें। विश्व बाल दिवस 2022 का थीम क्या है? विश्व बाल दिवस 2022 की थीम क्या है? Option A digital access for all, option B inclusion for every child, option C children's right, option D international togetherness. तो आपको बताना है विश्व बाल दिवस 2022 का थीम क्या है। ठीक है, विश्व बाल दिवस 2022 का थीम क्या है? समावेशन हर बच्चे के लिए, इंक्लूजन फॉर एवरी चाइल्ड। याद रखेंगे विश्व बाल दिवस 2022 का थीम क्या है? विश्व बाल दिवस 2022 का थीम है inclusion for every child, inclusion for every child. विश्व बाल दिवस 2022 का theme inclusion for every child याद रखिएगा। तो इतना ही सवाल था, उम्मीद करेंगे कि आप लोग क्लास को सपोर्ट करेंगे, क्लास को लाइक और शेयर करेंगे। आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जितने भी सवाल थे सारे सेलेक्टेड सवाल हैं, सारे एग्जाम के दृष्टिकोण से तैयार किए गए थे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे आप लोग सारे सवालों को अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा और जो नहीं पता होगा उसको आप याद कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है, क्योंकि ये सारा इंपॉर्टेंट सवाल है, यहाँ से आपका एग्जाम में सवाल देखने को मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। किसी भी टॉपिक में आपको डाउट होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, साथ ही साथ किसी भी तरह का आपको सजेशन देना होगा तो वो भी आप लोग कमेंट करेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में, आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय बीएसए, धन्यवाद।